तो भाइयों आज हम पढ़ेंगे cutting length of bent up bar. जो हमारी स्लैब डलती है तो उसमें जो बीम डलते हैं या स्लैब में जो हमारी छड़ें डलती है, bar डलती है, उसमें हम ऐसे कुछ प्रोवाइड कराते हैं ऊपर की तरफ, मतलब जो bent up हो जाती है ऊपर की तरफ बाद में, ठीक है, उन bent up bar की length कैसे निकालते हैं, ठीक है भाइयों। तो आज उसी के टॉपिक के ऊपर हम बात करेंगे। तो बात करते हैं cutting length of bent up bar. तो इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों में करूँगा मैं, तो इसके इंग्लिश में लिखा हुआ है पहले से। तो आगे बढ़ते हैं। The cutting length of bent up bar is done by using simply easily formula, ठीक है। cutting length निकालने का bent up bar का बहुत आसान सा एक तरीका है, फॉर्मूला है। तो example, we have a length of span is 6 metre, मतलब कि हमारी स्पैन की जो length है वो है 6 मीटर, ठीक है। And slab thickness is 200 mm, और स्लैब की जो थिकनेस है, जो स्लैब डलेगी, लिंटर डलेगा या छत डलेगी, उसकी जो मोटाई है वो है 200 mm। And dia of the bar is 12 mm, और जो bar डलेगी, छत डलेगी और या फिर bar डलेगी जो हमारी, तो वो डलेगी हमारी 12 mm की डाया की, ठीक है। और क्लियर कवर, जहाँ पर हम Concrete भरते हैं ना किनारे किनारे, टॉप और बॉटम में, वो जो क्लियर कवर होता है उसमें 25 के बाद में बता दूँ क्लियर कवर क्या है, तो वो क्लियर कवर जो है वो 25 mm का है। And use deprobable length, deprobable length होती है जो हमारे कॉलम के अंदर चली जाती है ना, जो हमारा स्लैब होता है उसके बाद जो कॉलम आता है, कॉलम के अंदर जो चली जाती है वो होती है LD, ठीक है। वो डेप्रोबल length जो हुई वो 50D लेनी है। तो हमारे पे क्या क्या, हम पे क्या क्या मिला हुआ, गिवन डाटा क्या क्या है, गिवन डाटा है हम पे dia of the bar 12 mm, जो bar का डाया है वो 12 mm है, clear cover 25 mm, clear cover 25 mm है, क्लियर स्पैन 6 मीटर, और अगर हम mm में बोलें तो 6000 mm, स्लैब थिकनेस 200 mm, डेप्रोबल length 50D, ठीक है, डेप्रोबल length 50D। अभी बताऊंगा डेप्रोबल length क्या होता है सब कुछ। तो D is the dia of the bar, ये वाला D नहीं, ये वाला D जो है डाया ऑफ the bar है, ठीक है भाइयों। ये 50D में जो D है वो डाया ऑफ the bar है, मतलब कि bar का डाया है, 12 mm का जो डाया के bar थी हमारी। तो हम आगे बढ़ते हैं। तो आगे क्या है कि सॉल्यूशन है, तो मैं बोल रहा था, मैं बताता हूँ। तो यहाँ पर हमारा कॉलम है, देखो यह हमारा कॉलम है सपोज, ठीक है। तो कॉलम जो है हमारा ये रहा, तो यहाँ पर यहाँ से लेकर यहाँ तक जो छड़ जा रही है, bar जा रही है, उसकी जो length है वो LD है, ठीक है। ये जो D है वो होता है, फॉर्मूले में हम पुट करेंगे अभी जब फॉर्मूला लगाएंगे तो ये जो हम ये लेंगे, ये ये इसके लिए इसकी length निकालने के लिए हम ये रखते हैं 0.42 D। ये जो D है वो अलग D है, मतलब कि यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो हाइट होगी उस हाइट को D बोलते हैं, ठीक है। उस हाइट को निकालेंगे पहले, तो वो वाला D है ये, ठीक है भाइयों। और LD में ये वाला D जो है वो डाया ऑफ the bar है। तो जो हमारी स्लैब है, ये स्लैब है ना पूरी, तो इसकी जो मोटाई है वो 200 mm मतलब 200 मिलीमीटर, ठीक है। और यहाँ से लेकर कॉलम के इनर साइड से लेकर अंदर की तरफ से लेकर दूसरे कॉलम तक की जो अंदर के अंदर की डिस्टेंस होती है वो होती है क्लियर स्पैन L, ठीक है। तो first we find the length of the D of cutting length, ये वाला D हम पहले काउंट करेंगे, निकालेंगे, ठीक है भाइयों। तो फॉर्मूला होता है हमारा इस D को निकालने का, इस D को निकालने का, स्लैब थिकनेस, स्लैब की थिकनेस 200 है जो, ठीक है, स्लैब की थिकनेस है जो, और slab thickness minus 2 clear cover, मतलब यहाँ से भी हमारे क्लियर कवर होगा और ये भी हमारा क्लियर कवर होगा, ठीक है। ये वाला क्लियर कवर जहाँ पर हम Concrete भरेंगे नीचे की तरफ और ऊपर की तरफ Concrete भरेंगे, ये वाला क्लियर कवर, ठीक है। तो clear cover minus 2 clear cover, 1 और 2, 2 क्लियर कवर है, माइनस 2 क्लियर कवर, ठीक है, माइनस 2 हाफ 2 गुणा half dia of the bar, मतलब कि इस bar का ऊपर की तरफ से जो आधा डाया लेंगे, इसकी सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस होती है ना, सेंटर टू सेंटर, ठीक है, मतलब इसकी सेंटर से लेकर इसकी सेंटर तक की जो हाइट होगी, जो डिस्टेंस होगी, उसको लेते हैं। तो इसकी आधी गई, इसकी आधी गई, मतलब दो तरफ से 1 2 2 गुणा half dia of the bar. अब क्या है, here the D is the distance between steel and top face of clear cover, here the bar is bent the bottom face, ठीक है, यहाँ से हम बेंड कर रहे हैं। तो हम इस फॉर्मूले को पुट कर, इसमें पुट कर लेंगे इनकी वैल्यू। तो 200 जो उसकी मोटाई थी स्लैब की वो 200 है, 200 mm माइनस 2, दो जगह क्लियर कवर है, एक यहाँ एक यहाँ, 2 क्लियर कवर, 25 का एक क्लियर कवर है, 200 गुणा कर दो, दोनों तरफ का निकल जाएगा। और minus 2 half dia of the bar, 2 गुणा इधर का भी डाया आधा आधा bar का, इधर का भी, तो 2 गुणा 6, 12 mm का डाया था तो आधा लेंगे तो 6 आएगा, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आ जाएगा डी, हम पे डी मिल जाएगा, ठीक है भाई। तो डी हमें मिल गया, तो इस डी को इस फॉर्मूले में पुट करना है अभी यहाँ पर, ठीक है। तो cutting length निकालने का फॉर्मूला होता है हमारा।